Greetings of the day students, hope you all are doing good. Welcome to the number one channel for CA, CS and CMA. All commerce doubt का एक स्टॉप सोल्यूशन है MEPL classes, ठीक है। तो CA, CS, CMA के फाउंडेशन, इंटर और फाइनल सारे चीजों के क्वेरीज, जो भी डाउट्स हो, आप कभी भी MEPL classes के अलावा और किसी के बारे में सोच ही नहीं सकते। This is the number one institute for CA, CS and CMA. तो जब भी मैं CA, CS, CMA की बात करता हूँ, फाउंडेशन, इंटर, फाइनल, तो फाउंडेशन वाले बच्चों का बेस जो है वो कौन सुधार सकता है? 11, 12 और B. Com. आप देख सकते हैं नीचे में B. Com एंड 11, 12 बैठे हैं, क्योंकि ये हमेशा बेस में होते हैं, इसीलिए ये हमेशा नीचे बैठे रहते हैं। अब अगर मैं इनकी बात करूं, अगर ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होते हैं तो आपको फ्यूचर में दिक्कतें आएंगी और आपके एजुकेटर्स को भी इसे संभालने में दिक्कतें आएंगी ही आएंगी। तो हम लोग ने, मोहित सर ने एक प्लान किया कि क्यों ना 11, 12 और B. Com बेस से कॉमर्स का सारा डाउट्स क्लियर करें। मतलब कॉमर्स अगर मैं बात करूं तो 11, 12 से चालू होता है, उसके बाद आपका CA, CS, CMA, international courses, मतलब सारी चीजों का डाउट मोहित सर ने ले रखा है कि आपको जो भी प्रॉब्लम हो, we are actually the one stop solution for CA, CS and CMA। आप कोर्सेज में देख सकते हैं CA, CS, CMA के बाद सबसे पहले इंटरनेशनल कोर्सेज आते हैं, जिसमें आपके आते हैं ACCA और CFA। उसके बाद स्किल एनहांसमेंट कोर्स, कॉमर्स में जब भी आप रहेंगे तो आपको स्किल एनहांसमेंट बहुत जरूरी है। एक्सेल चलाना, गूगल चलाना, पावर पॉइंट चलाना, शीट्स बनवाना, कुछ भी हो, टैली वैली सब कुछ आपको आना पड़ेगा, क्योंकि ultimately the world works on computer, ठीक है। उसके बाद नीचे जब एंटर करते हैं तो स्टॉक मार्केट थोड़ा सा डिफरेंट है कैटेगरी में, बट ये भी कॉमर्स के पार्ट में आता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट का नॉलेज भी बहुत जरूरी है, आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, क्योंकि आज के डेट में सर्वाइवल बहुत मुश्किल है। और talking about BCom and 11, 12, ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करता है। तो मैं आपके लिए यहाँ पे क्या लेकर आया हूँ क्लास B. Com के लिए, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टूडेंट का रिक्वायरमेंट था कि सर मुझे semester 1 में ना interpolation में थोड़ा डाउट है, तो उसकी Classes मैं जरूर लगाऊंगा। बट उसके अलावा आप क्या देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग के Classes हो चुके semester 1 के सारे कंप्लीट है, बट उसके अलावा आपके पास क्या ऑप्शंस है, रिकॉर्डेड Classes का। इनकेस आपको अभी भी लगता है कि 10 दिन में आप सिलेबस को कॉन्सेप्चुअली क्लियर कर सकते हैं तो आप क्लास परचेज कर सकते हैं। आपके पास Classes विदाउट एनी ग्लिच आएंगे। क्यों? क्योंकि सारे Classes रिकॉर्डेड ऐप में स्टोर्ड हैं, आपको बस खाली परचेज करना है और सारे Classes आपको एक बार में मिल जाएंगे। अगर आप फोन में देखना चाहते हैं तो मोबाइल ऐप Classes लीजिएगा, जो कि पहला है। अगर आप मोबाइल ऐप के जगह पे गूगल ड्राइव में देखना चाहते हैं तो वो तीसरा है, ठीक है। उसके बाद आप नोटिस कीजिएगा जहां जहां गूगल ड्राइव लिखा है वो आपको लैपटॉप में मिलेगा और मोबाइल ऐप में आपको मोबाइल में मिलेगा। तो ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान से लीजिएगा, जो आपको ज़्यादा कन्वीनियंट हो आप वही लीजिएगा। परचेज करने का तरीका बहुत ही सिंपल है, 5500 इज द कॉस्ट, आप देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट, सारा डिटेल्स मैंने भर दिया। नेक्स्ट, डिटेल्स भरने के बाद आप अप्लाई कोड लगाएंगे, ऑब्वियसली जो सबसे ज़्यादा है फ्लैट 10%, और आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड 10% ऑफ हो गया। अब आप इसमें क्या कर सकते हैं, देखिए अगर समझ लीजिए आपको एक रेफरल कोड मिलेगा जहां पे आप देखेंगे अपने अकाउंट में वहां पे रेफर एंड अर्न लिखा होगा। ये भी मोबाइल ऐप में शॉपिंग जैसे होता है वैसे ही चलता है। ये पढ़ाई के साथ साथ आप भी पैसे कमा सकते हैं। क्या करेंगे आप, 20 जन को रेफर करेंगे, 20, माइंड इट 20। अब मैं 20 क्यों बोल रहा हूं इसके बारे में समझते हैं। समझ लीजिए आपने पहले एक स्टूडेंट को रेफर किया, उसने क्लास परचेज कर लिया सेमेस्टर 2 का, या आपने एक सीनियर को किया, उसने सेमेस्टर 4 का क्लास परचेज किया। अब जैसे वो परचेज करेगा पेमेंट सक्सेसफुल होगा, उसके बाद उसको भी कुछ रेफरल पॉइंट्स मिलेंगे और आपको सीधा पांच परसेंट, सीधा पांच परसेंट उसके परचेज पे आपको कैशबैक आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली मिल जाएगा संग संग, without any second thought. Means अगर समझ लीजिए उसने 10,000 का लिया तो 5% हो गया 500, तो आपको 500 डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। ऐसे अगर आपने 20 जन को रेफर किया तो वो पूरा का पूरा 10,000 आपका फ्री हो जाएगा। मींस आपकी Classes आपको फ्री में मिल रही हैं, बस आपको रेफर करना है। और ऐसा नहीं है कि आप 10 रेफर करेंगे तो मिलेगा, हर एक रेफर पे 5% मिलेगा। तो इससे आपका 100% होते ही 20 रेफरल में आपको सारा का सारा कैशबैक मिल जाएगा। तो ये आपके लिए भी फायदेमंद है, हमारे लिए फायदेमंद है, क्योंकि इससे क्या होता है हम लोग ज्यादा जन तक पहुंच पाते हैं और सबका ज्यादा दिल जीत पाते हैं। It is not related to any concept related to money, it is related to maximum allowance of the students, उनको नॉलेज, उनको क्वालिटी एजुकेशन देना, ये हम लोग का मेन मोटो है। और कुछ हम लोग का मेन मोटो कभी भी नहीं रहा है। Main motto is quality education, क्योंकि मुझे भी पता है कि B. Com में एक स्टूडेंट को एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि सर पढ़े कहां से, बुक कहां से लाए भैया, वो प्रॉब्लम भी हम लोग सॉल्व आउट कर देंगे। तो आपको कोई भी डाउट नहीं लेना, आप यहाँ पे सीधा जाके पेमेंट कर सकते हैं और कोई टेंशन की बात नहीं रहेगी। इन केस उसके अलावा कुछ भी आपको डाउट रहता है तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपके लिए 11-12 के नंबर और B. Com के नंबर सेपरेट किए हुए हैं। इन केस उन सब के अलावा कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि सर मुझे ये अभी भी डाउट है, आप मुझे बता दीजिए। Community playlist, MEPL Commerce Hub हमारा यूट्यूब चैनल है जिसमें आप कभी भी जाके कोई भी वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, आपको वो चीज़ अवेल करा दी जाएंगी। कम्युनिटी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपके डिटेल्स गिवन है यहाँ पे, उस डिटेल्स को कभी भी आप देख सकते हैं जो होने वाले हैं Classes. वीडियोस और शॉर्ट्स आपके लिए, जैसे कि अभी आपका सेम 1 का एग्जाम होने वाला है, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए सेम 1 कहाँ पे लिखा है, bcom sem 1 suggestion and related videos. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको मैं बंद कर देता हूँ, वॉइस बंद ही है, बैक चलते हैं। मैं क्या दबाने वाला था, skip add, view full playlist, ये तो सेम 5 का हो गया, कहाँ गया व्यू फुल प्लेलिस्ट। तो आप फुल प्लेलिस्ट में देख सकते हैं यहाँ पे interpolation के Classes हैं मेरे। मैंने interpolation के लिए एक और वीडियो बनाना है जो आपके लिए एक स्टूडेंट का रिक्वेस्ट था, तो मैं ऑब्वियसली मैंने आपको बोला आप कुछ भी कमेंट बॉक्स में लिखेंगे वो आपको अवेल करा दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, जो भी आपको डाउट हो bcom sem 1 से रिलेटेड आप यहाँ पे हेल्प आउट ले सकते हैं। जैसा कि most important topics of PM दे रखे हैं अमन सर ने, statistics का मैंने दे रखा है, अमन सर ने पीएम का दे रखा है।
वैसे ही इको के, अकाउंट्स के, सबके आपको प्लेलिस्ट में यहाँ पे मिल सकते हैं। प्लस और भी कुछ होने चाहिए यहाँ पे सेम वन के लिए। देखिए bcom sem 1 all subjects demo classes, view full playlist. तो डेमो क्लासेस मतलब क्या हो गया, पहले इकोनॉमिक्स के क्लास हुए हैं तो आप वहां से इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट देख सकते हैं। अगर आपको ठीक लगता है तो आप परचेज भी कर सकते हैं क्लासेस, जो कि ऑब्वियसली रिकॉर्डेड होंगे, बट आपको कोई टेंशन लेने का दरकार नहीं, क्योंकि क्लासेस एकदम सुपरबली फाइनली रिकॉर्डेड है with good quality and good quality education also. And we are at 3 centers, Shobha Bazar, Bangur and Bhawanipur, catering all the Calcuttas, Calcutta portion. ठीक है, अब इसके अलावा हम लोग बात करते हैं कि हम लोग interpolation के क्लासेस कैसे लगाएंगे। ये देखिए, वेट अ सेकेंड, ये देखिए सेम वन में interpolation में आपके तीन पार्ट्स हैं, Newton forward, Newton backward, Newton forward, Newton backward and Lagrange's, and Lagrange's. अब इन तीनों का फायदा क्या है पढ़ने का, ये तीनों आपके सिलेबस में इंक्लूडेड है, जिसमें 8 मार्क्स केटर करेंगे। अब न्यूटन फॉरवर्ड और न्यूटन बैकवर्ड किसके लिए यूज होता है, इक्विडिस्टेंट। अब मैं आपको बताऊं एक चीज, मैंने अभी ये जो वर्ड लिखा ना, उसी में आपका 2 मार्क्स आ सकता है, नॉन इक्विडिस्टेंट। समझ लिया, आपका क्वेश्चन आता है, जैसे मैंने अभी क्विजोथॉन भी लिया था जिसमें हम लोग ने बच्चे लोगों की तरह क्विज खेला था, जिसमें आपको पढ़ाई भी हुआ था कि सर अगर इक्विडिस्टेंट है वैल्यूज में तो वो कौन सा, अ, न्यूटन, कौन सा फॉर्मूला यूज करेगा interpolation का, तो फॉरवर्ड या बैकवर्ड यूज करेगा। ठीक है, तो वैसे ही लैग्रेंजियस में नॉन इक्विडिस्टेंट होता है, तो ये भी आपका एक एमसीक्यू बन सकता है और आता भी है, ऐसा कोई बात नहीं है, मैं नहीं बोलूंगा। 5 साल 6 साल के अंदर में पेपर में मैंने नोटिस किया ऐसे क्वेश्चंस आए हैं, आते भी हैं। ठीक है, अब लैग्रेंजियस के टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े डिफिकल्ट होते हैं। जैसा कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने जो देखा है, एक्स और वाई के वैल्यूज गिवन रहते हैं, उसमें क्वेश्चन रहता है minus one, minus two, two and four, और वाई के वैल्यूज है माइनस वन, माइनस नाइन, इलेवन और सिक्सटी नाइन। एग्जैक्ट एकदम सेम क्वेश्चन आने वाला है, आपसे पूछेगा जब एक्स जीरो है तो वाई का वैल्यू क्या है, जब एक्स जीरो है तो वाई का वैल्यू क्या है, और इसका वैल्यू कितना होगा 1, इसका वैल्यू कितना होगा 1। ये क्वेश्चन सीयू का फेवरेट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के अलावा सीयू को कुछ सूझता ही नहीं है। वाई के जगह पे वो एफ एक्स लिख देगा, बट क्वेश्चन का पूरा का पूरा नंबरिंग सेम रहेगा। या फिर एक ऐसा टाइप का क्वेश्चन जिसमें दे रखा हो एक्स 1 है, 2 है, 4 है, 5 है और वाई है 1, 4, 16, 25। Find the value of 3, find the value of y when x is equals to 3। तो ये सब टाइप के जो क्वेश्चन है वो सीयू के डैम फेवरेट है। अब इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे इक्विडिस्टेंट नहीं है, 1 2 में 1 का गैप है, 2 4 में 2 का गैप है और 4 5 में 1 का गैप है, तो अनइक्वल डिस्टेंस है, तो ये लैग्रेंजेस हो गया। अब हम लोग interpolation दो कॉन्सेप्ट्स में करते हैं, एक करते हैं मिसिंग वैल्यूज निकालने के लिए, जो कि हर एक क्वेश्चन में मिसिंग वैल्यूज होता है। कभी-कभी आप उसका मिसिंग इक्वेशन निकाल लेंगे तो आपको उसमें भी बेनिफिट करेगा। क्या बेनिफिट करेगा कि आप डायरेक्टली इक्वेशन में वैल्यू बैठाएंगे तो हो जाएगा। जैसे इस इक्वेशन का वैल्यू क्या है, एक्स, सॉरी Y is equals to x square. अब अगर आप x का वैल्यू थ्री यहाँ पुट करते हैं तो आपको नाइन मिल जाएगा, आपको नाइन मिल जाएगा संग संग, आपका आंसर हो गया नाइन, खत्म। बट अगर आप interpolation से पूरा सॉल्व करते हैं तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। तो कभी-कभी अगर आप इक्वेशन जज कर पाते हैं तो माशाल्लाह परफेक्ट है आपके लिए, एक सेकंड के अंदर आपका पूरा सम सॉल्व हो जाएगा, चार मार्क्स का वो भी। तो ये बहुत फायदेमंद चीज होता है, स्टूडेंट्स को मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है। वही चीज के लिए मैं आपको बताने आया था यहाँ पे कि interpolation के चैप्टर्स में ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। इन केस अगर आपका फॉरवर्ड और बैकवर्ड आता है तो वो है थोड़ा लेंदी बट इजी होता है कॉन्सेप्ट। मैंने फॉर्मुलाज डिस्कस किए हैं पहले भी Classes में, तो आप उससे देख सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। इन केस फिर भी कोई डाउट होगा तो जरूर पूछिएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूले, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूले, क्योंकि अकेले देखेंगे तो कोई फायदा नहीं है। आपके बहुत सारे सीयू के फ्रेंड्स हैं जो कि एग्जाम देने वाले हैं, और Subscribe करेंगे चैनल को तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मिलते हैं, बाय बाय।